प्रथम तहल का न्यूज राजू के रूप में हुई है जो की मूल रूप से उत्तर प्रदेश के उनाव जिले का निवास ही है तो वहीं महिला धाना पुलिस ने आरोपी को जिला अदालत में पेश किया जहां कोट ने आरोपी को जेल भेज़ दिया है यह इसमत की बड़ी खबर एक वेफिस आपको ब मामला दर्च किया है बतादे कि आरोपी की पहचान 55 वर्ष राजू के रूप में हुई है जो की मूल रूप से उत्तर प्रदेश के उनाव जिले का निवासी है तो वहीं इस मामले में महिला धाना पुलिस ने आरोपी को पंचकुला की जिला अदालत में पेश किया जहां क पोर्ट ने आरोपी को जेल भेज़ दिया है इस वाद के लिए बड़ी खबर पंचकुला से बतादे की पंचकुला में एक अधेर उम्र के व्यक्ति ने साथ साल की मासूम बच्ची से छेरचार और दुशकर्म का प्रयाज किया तो वहीं इस मामले में पुलिस ने आरोपी को जिला अदालत में पेश किया जहां कोट ने आरोपी को जेल भेज़ दिया है इस वाद की बड़ी खबर एक बड़ी खबर फिर से आपको बता दे की पंचकुला में अधेर उम्र के एक व्यक्ति ने साथ साल की मासूम बच्ची से छेरचार और दुशकर्म का प्रयाज कि तो वहीं पुलिस ने इस मामले में आरोपी को गिरफतार किया और पोक्सो एक के तहत मामला दर्च किया है बता दे की आरोपी की पहचान पच्चपंद वर्षियर राजू के रूप में हुई है जो की मूल रूप से उत्तर प्रदेश के उन्नाव जिले का निवासी है तो वहीं इस मामले में मैला धाना पुलिस ने आरोपी को पंच्कुला की जिला अदालत में पेश किया जहां कोट ने आरोपी को जेल धेज़ दिया है यह एक आरोपी ने एक बच्ची के साथ छेड़ चार की थी तो उसको कल हमने अरेस्ट किया है राज को पेश कर दिया उसको जुटिशियल पेश कर दिया है मैं क्या नाम था AroPy का और बच्ची कितने साल की थी? बच्ची साथ साल की है और AroPy का नाम है राज्जी। और उनाव का रहने वला है उनाव यूटी में. मैं किस पर गार के छेड़ शाड़ करता था? यह बच्ची अपने सोरी थी रात को और उस बच्ची के सारे कपड़े उतार के और उसके साथ गलत काम करने के इसने कोशिश थी 11.15 के जॉप के पास पार क्या होना का पर बच्ची मैं वही रहती थी यह बच्ची जुगियों में तो ठीक